Music videos सभी लोगों को देखना पसंद है। हर कोई आज की तारीख में अपना एक म्यूज़िक वीडियो बनाना चाहता है। आज इस पूरे वीडियो को देखेंगे तो म्यूज़िक वीडियोस के बारे में एक मेरा अलग नज़रिया है थोड़ा, उसके बारे में मैं आपसे चर्चा करना चाहूँगा। हर चीज़ के पॉजिटिव और नेगेटिव एस्पेक्ट्स होते ही हैं, तो आज थोड़ा सा मुझे जो लगता है कि म्यूज़िक वीडियोस से एक नुकसान हम सभी लोगों को हो रहा है एज अ लिसनर और as a music learner as well. Music learner के तौर पे भी हमारा एक ये नुकसान हो रहा है म्यूज़िक वीडियोस से। तो क्या वो नुकसान है, ये पूरा वीडियो देखिए और जानिए।
इश्क में गैरतें जज्बात ने Rone Na Diya, वरना क्या बात थी, किस बात ने Rone Na Diya. इश्क में
Music is all about combination. संगीत में कॉम्बिनेशन ही कॉम्बिनेशन है। इसे भले ही हम स्वर संगतियाँ कहें कि जब दो सुर आपस में मिलते हैं, स्वर संवाद बैठता है तो कुछ मधुर निकलता है। जब वही शब्द के जो भाव हैं वो धुन में दिख जाएं तो माधुर्य अलग ही बैठता है उसका, है ना। जो इमोशन शब्द कहना चाहते हैं, मान लीजिए अगर शब्द दुख भरे हैं और धुन आपकी उसी दुख को कॉम्प्लीमेंट कर रही है, ऊपर से बढ़ा रही है उसी दुख को और उसी को रिफ्लेक्ट कर रही है, उसका प्रतिबिंब बन रही है एक तरह से, तो धुन एवरग्रीन हो जाती है। जो हमारे पुराने जो संगीतकार हैं जिस बात का ध्यान रखते थे, ख्याल रखते थे कि अगर धुन खुशनुमा है तो शब्द भी खुशनुमा ही होंगे, स्वाभाविक सी बात है, है ना। इस चीज़ को कई लोग थोड़ा नहीं समझते हैं, लेकिन समझने की बात है ये एक लेमैन, एक आम इंसान के लिए भी और एक म्यूज़िक कंपोज़र के लिए भी कि किस तरह से धुन और शब्द एक हो जाएं, मिलन हो जाए, कॉम्बिनेशन बैठ जाए, तब तो बात है। इसके लिए ही तो होता है कि हम शब्द रचना को पढ़ते हैं, शब्दों के भाव, मीनिंग पता करने की कोशिश करते हैं कि वर्ड्स के पीछे की फ़िलॉसफी क्या है, कि वो शायर कहना क्या चाहता है, वो कवि या वो जो लेखक हैं वो बात क्या कहना चाहते हैं। यही चीज़ अभिनय में भी होती है कि जो लाइन लिखी हुई है, अगर लाइन लिखी है कि यार मुझे तुमसे मोहब्बत है, ये वाक्य बोलना है, डायलॉग बोलना है, तो अब मैं इसे गुस्से में अगर बोल रहा हूँ तो यहाँ विरोधाभास पैदा होता है कि यार ये लाइन तो बड़ी रोमांटिक रिलेशन वाली है, श्रृंगार रस की है, और इसे बोल ये एकदम क्रोध वाले में रहा है, आक्रोश में बोल रहा है या फिर वीर रस में बोल रहा है। अब यहीं पे एक सेकेंड लेयर आ जाती है, वो है सिचुएशन, ये कंडीशन क्या है। अगर कंडीशन गुस्से वाली है तो अभिनय में ऐसा ज़रूर होता है कि वो लाइन भले ही श्रृंगार रस की है लेकिन बोली जा रही है वीर रस से या फिर क्रोध से या विभत्स से या किसी भी और रस से बोली जा रही है। डिपेंड्स ऑन the character कि वो किरदार कैसा है और उस किरदार की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या क्या हैं, ठीक है। तो वो तो एक अलग बात हो गई। यही एक्चुअली में जो म्यूज़िक वीडियोज़ है ना, उसका टॉपिक यही निकल के आ रहा है, मैं धीरे धीरे पहुँच रहा हूँ वहाँ तक। पहले क्या होता था, ऑडियो का ज़माना था, ऑडियो कैसेट्स होती थी।
उस समय हम सिर्फ शब्द, धुन और गायकी सुन पाते थे, हम देख नहीं पाते थे कि कैसा वो व्यक्ति दिखता है। ठीक है, इससे एक नुकसान होता था कि कनेक्शन नहीं बैठता था। अब अगर यही बात अगर आप आंख बंद करके सुन रहे हो तो हो सकता है वो कनेक्शन ना बैठे। वो कनेक्शन तब ज़्यादा बैठे जब मैं आपके आमने सामने हूँ, एकदम आपसे आंख में आंख डाल के आपसे बात कर रहा हूँ, तो आपको एक कनेक्शन महसूस होता है, एक वाइब महसूस होती है। वो भी ना हो पाए तो मैं वीडियो बना के आप तक पहुँचा रहा हूँ कि आप तब भी मुझे देख पाएँ। ये तो इसका नुकसान होता है कि क्यों ऑडियोज़ में वो मज़ा नहीं आता था। उसी का एक फ़ायदा भी होता था, और यही इसका फ़ायदा एक्चुअली में जो इसका नुकसान है कि जब आंख बंद करके हम सुन रहे हैं या फिर सिर्फ आवाज़ आ रही है तो हमारा ध्यान ज़्यादा लग रहा है, है ना। कुछ लोगों के लिए यही फ़ायदा है, कुछ लोगों के लिए यही नुकसान है कि ध्यान हमारा भटक जाता है, जैसे वीडियो आ जाता है, हम बात नहीं देख पाते, नहीं सुन पाते, हम सामने वाले को देख रहे हैं या फिर आसपास, जैसे आप अभी मुझे देख रहे हैं तो कभी आप फूल पत्तियों की ओर आपका ध्यान जाएगा, कभी फ्रेम बदलेगी उसकी ओर ध्यान जाएगा, कभी मेरे कपड़ों, कभी मेरे बालों, कभी मेरे हाथ पाँव के इशारों पर ध्यान जाएगा। इसीलिए तो कहते हैं कि जब किसी से बात करो तो हिल हिल डुल के मत बात किया करो भैया, कंसंट्रेशन बनना चाहिए। तो कंसंट्रेशन तो प्रॉपर तब बनता है जब आंख बंद होकर सिर्फ कान काम करते हैं। सूक्ष्म से सूक्ष्म ध्वनि आपको सुनाई देती है जब आपके नेत्र बंद होते हैं, आंखें बंद होती हैं। तो पहले के गीतों में ये फ़ायदा हुआ करता था कि वो सिर्फ ऑडियो हुआ करते थे, तो हम ऑडियो कैसेट सुन रहे हैं तो आंख बंद करके पूरा ध्यान हमारा उसकी तरफ जा रहा है। और यही नुकसान भी था कि भैया थोड़ा कनेक्शन नहीं बन पा रहा है, सामने अगर कोई व्यक्ति होता तो देख कर करते तो ज़्यादा इंटरैक्टिव लगता है ना, वन साइडेड नहीं लगता। ठीक है, तो ये तो फ़ायदे नुकसान की बात हो गई। अब जैसे ही उसमें लाइव गाने की बात आती है, दो प्रकार के म्यूज़िक वीडियो होते हैं। एक तो जैसे कि मैं मेरे आप देखते हैं लाइव परफॉर्म करता हूँ, उसमें मैं गा रहा हूँ, बजा रहा हूँ, तो वो कितना इंटरैक्टिव हो जाता है, थोड़ा आपको देखने भी अच्छा लगता है कि अच्छा तबले वाला भी दिख रहा है, बजाने वाला भी कोई दूसरा इंस्ट्रूमेंट बजा रहा है वो भी दिख रहा है, गाने वाला भी गा रहा है, उसका भी अलग अलग फ्रेम्स एंगल बन रहे हैं, जूम आ रहा है, कभी जूम आउट आ रहा है, फुल फ्रेम आ रही है, आपको बड़ा इंटरैक्टिव और बड़ा इंटरेस्टिंग, बड़ा ग्लैमरस लगता है देखने में और इंटरेस्ट बना रहता है, है ना, स्वाभाविक है। ये तो हो गया एक प्रकार का म्यूज़िक वीडियो, इसमें उतना नुकसान नहीं है जहाँ तक मैं समझता हूँ। दूसरे वाले में थोड़ा सा नुकसान है, और ये चीज़ अभी मैं उस शख्स का नाम लूँगा जो कमेंट्स में लोग कहते हैं कि जिनकी तरह मैं दिखता हूँ, मिस्टर आमिर खान। तो आमिर खान साहब का एक वीडियो मैंने देखा, एक पॉडकास्ट था जिसमें उन्होंने ये बात बोली कि आजकल के म्यूज़िक वीडियोस से ये नुकसान हो रहा है, और मैंने उस बात से इत्तेफाक रखा क्योंकि मैं भी वैसा ही सोच रहा था काफ़ी दिनों से कि यार ये चीज़ ये बड़ी एक समस्या आती है म्यूज़िक वीडियोस में, और वही बात उन्होंने वहाँ बोल दी। और जब उन्होंने अपने फिल्म जो उनकी लेटेस्ट फिल्म आई लाल सिंह चड्ढा, तो उसके जब गाने रिलीज़ किए तो शुरू में उन्होंने उसके म्यूज़िक वीडियोज़ रिलीज़ नहीं किए, उसके ऑडियोज़ ही रिलीज़ किए, जिसमें एक मोशन पोस्टर लगा हुआ है या फिर एक फिक्स्ड पोस्टर लगा है, फोटो लगा है, थंबनेल लगा रखा है और पीछे पीछे गाना चल रहा है।
मुझे मेरे मन में ये थॉट आया और इसीलिए मैंने सिर्फ, बहुत लोगों ने मुझे पूछा कि आपने इसका वीडियो क्यों रिलीज़ नहीं किया, गाने का वीडियो रिलीज़ नहीं किया, लेकिन मुझे इस दफ़ा ऐसे लगा था कि कई सालों से मैं देख रहा हूँ कि हम लोग गानों को हम लोग सुनते नहीं हैं, हम लोग ने सुनना बंद कर दिया। हम देखते हैं, जब भी हम गाना YouTube पे देख लेते हैं या कहीं भी हम देखते हैं गाना, सुनना हमने थोड़ा कम हो गया हमारा। और मैं चाह रहा था कि जो गाने प्रीतम ने बनाए हैं, अमिताभ ने बनाए हैं, अमिताभ ने लिखे हैं, इतने खूबसूरत गाने बनाए हैं दोनों ने और इतने टैलेंटेड लोग हैं ये, मैं चाह रहा था कि सही मानों में हम लोगों को सिर्फ बैठ के सुनना चाहिए।
ऐसा क्यों किया, आज उसी पर चर्चा करने जा रहा हूं मैं, जो म्यूज़िक वीडियोस का एक नुकसान हो जाता है। फ़ायदा तो ये हो रहा है कि थोड़ा इंटरैक्टिव हो जाता है, स्टोरी मिल जाती है। अगर आप म्यूज़िक वीडियोस में एक स्टोरी तलाश रहे हैं कि जैसे लुट गए आपने गाना सुना, इमरान हाशमी साहब उसमें एक्ट कर रहे हैं, एक कहानी चल रही है और जुबिन नौटियाल जी गाना गा रहे हैं पीछे, ठीक है, और बीच में शायद वो भी आते हैं, मुझे उतना ध्यान नहीं, मैंने म्यूज़िक वीडियो पे उतना ध्यान नहीं दिया। तो वो गा रहे हैं और उस गाने के शब्द और धुन से रिलेटेड ही एक कहानी चल रही है। अब यहीं पे आ जाते हैं संगीत में कॉम्बिनेशन पर दोबारा से। हर एक शेर में एक दास्तां होती है, हर एक गीत में एक कहानी होती है। आप उस गीत में कैरेक्टर्स नोट कर सकते हैं, है ना। कोई सा भी आप गाना सुनेंगे, मान लीजिए चुपके चुपके रात दिन आंसू बहाना याद है, हमको अब तक आशिकी का वो ज़माना याद है। अब आप ये देख रहे हैं कि इसमें एक ही कैरेक्टर नज़र आता है, इसमें दो कैरेक्टर नज़र नहीं आ रहे हैं। हो सकता है कि वो इंसान अपने आप से बात कर रहा है और याद कर रहा है कि यार चुपके चुपके रात दिन आंसू बहाना याद है मुझे, आज भी मैं रोया करता था जब मुझे किसी से इश्क हो गया था तो कितने गम मुझे मिला करते थे। तो वो गम भरे दिन भी याद करता है, खुशनुमा भी याद करता है कि आप हमसे आकर मिले थे जिस जगह, अब तक मुद्दतें गुजर चुकी हैं लेकिन वो ठिकाना अब तक हमें याद है, और मेरा पर्दे का कोना दफ़तन अचानक से खींच लेना और आपका शर्मा जाना, पूरा एक सीन बन रहा है, दृश्य बन रहा है। तो गानों में एक ये नुकसान होता था कि वो दृश्य जो जनता है, जनता की इमेजिनेशन पे छोड़ दिया जाता था कि आप समझ लीजिए कि इसमें क्या कहा गया है, खुद इमेजिन कीजिए। लेकिन म्यूज़िक वीडियोज़ के आने से क्या एक बेनिफिट मिला कि वो दृश्य दिखाया जा सकता है। जैसे फिल्मों में होता है, फिल्मों में जो गीत चल रहा है तो उसी पर बात चल रही है कि अच्छा तो हम चलते हैं फिर कब मिलोगे, तो दृश्य देखने को भी मिल रहा है कि एक व्यक्ति उठ रहा है, जा रहा है और दूसरे से अलविदा बोल रहा है कि ठीक है मैं चलता हूँ, फिर वो सामने वाला पूछ भी रहा है फिर कब मिलोगे, और ये सब गाने में हो रहा है, है ना। तो आपको विजुअलाइज करने की ज़रूरत नहीं पड़ रही, सामने नज़र आ रही है ये सारी चीज़ें। म्यूज़िक वीडियोज़ में क्या हुआ, कहानी तो चल रही है, अब कई बार क्या नुकसान हो जाता है कि उस कहानी का उस गीत से कोई तारतम्य नहीं है, लेना देना ही नहीं है। ये एक नुकसान हो जाता है, जहां कॉम्बिनेशन हटता है वहां नुकसान है। कई बार उस गीत को समझने में हमारी वो मदद करे वीडियो, उससे ज़्यादा गीत से डिस्ट्रैक्ट करने में ज़्यादा उसका योगदान होता है उस म्यूज़िक वीडियो का, क्योंकि हम उस गीत की कहानी तो भूल जाते हैं, शब्द धुन गायकी तो भूल जाते हैं और हमारा सारा का सारा ध्यान चला जाता है म्यूज़िक वीडियो की कहानी पे।
फिल्म की कहानी पे कि क्या चल रहा है। उस 5 मिनट में एक्टर ने यहाँ से उसको गोली मारी, यहाँ से उसने उसको गोली मारी, यहाँ वो उसको गुलाब दे रहा है। अब इसमें क्या हो रहा है, हम उसमें खो चुके हैं। हमारा न तो शब्दों में ध्यान है और न हमारा स्वर में ध्यान है। तो न तो वो धुन हमें समझ आ रही है, न उसका रस हम उठा पा रहे हैं, क्योंकि मल्टीपल चीज़ें एक बार में चल रही हैं। इसीलिए हमें एक ही फिल्म, एक ही गीत मल्टीपल बार सुनना पड़ता है, और मल्टीपल बार सुनना भी चाहिए ताकि उसकी हर एक न्यूआंसेस, हर एक बारीकी पे हम फोकस कर पाएँ। सिर्फ ऐसा ना हो कि वो गीत के शब्द और धुन ली और रट के हमने सुना दिया, नहीं, हर एक बारीकी पे हो सकता है ना उसके डायरेक्टर ने सिनेमेटोग्राफी से कोई मेटाफर या सिंबलाइज करने की कोशिश करी हो। सिंबल किसको कहते हैं? जैसे कोई आग लग गई कहीं पे और दृश्य तो दिख रहा है कि कहीं पे वाकई आग लगी है, लेकिन गीत के शब्द बोल रहे हैं कि दिल में आग लगी है, तो ये सिंबलिज्म हो गया एक तरह से, या मेटाफर हो गया कि वो चीज़ वहाँ रखी है, उसका गीत में मीनिंग निकल के आ रहा है। ये पोएट्री के एस्पेक्ट्स होते हैं, ये कॉम्पोजिशन के एस्पेक्ट्स होते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम नोट ही नहीं कर पाते हैं क्योंकि हम कहानी में खो चुके होते हैं। इसीलिए मेरा हमेशा से यही अपने विद्यार्थियों को कहना होता है, अपने जो साथीगण हैं उनको यही कहना होता है कि जब आप म्यूज़िक वीडियो देखिए तो एक बार ठीक है आप दृश्य के मज़े ले लीजिए, आनंद ले लीजिए, लेकिन उसके बाद उसे दोबारा सुनिए और अब इस बार सिर्फ गीत के शब्दों पे फोकस करिए। और गीत सुनना है, उसके बाद उस गीत के शब्द भी पढ़ने हैं। जब शब्द रचना पढ़ते हो ना, तब असल में मालूम चलता है बात क्या है। जैसे अमूमन मैंने इन दो गीतों के एग्जाम्पल दिए हैं जो बड़े मुझे भी पसंद आते हैं, मोह मोह के धागे और ऐ दिल है मुश्किल। लेकिन क्या होता है, शब्द की बांट और धुन की बांट अलग अलग हो जाती है कि शब्द तो कह रहे हैं कि ऐ दिल है मुश्किल, कि तेरे बिना गुजारा ऐ दिल है मुश्किल, लेकिन अगर सिर्फ ये लाइन पढ़ी जाए ऐ दिल है मुश्किल, अब क्या मुश्किल है और दिल मुश्किल है क्या, है ना, ये मीनिंग निकल के आता है जब उस गाने के हम सिर्फ शब्दों पे ना जाके सिर्फ धुन में उस गीत को याद कर लेते हैं कि ऐ दिल है मुश्किल। हम ये भूल जाते हैं कि इसके पहले की एक वाक्य चला आ रहा था, उसी वाक्य का आधा भाग है ये, तो हम मीनिंग नहीं समझ पाते हैं कि क्या बोला, है ना। पॉजेस बदल जाते हैं। या फिर मोह मोह के धागे जब मैं वो अंतरे में आता है कि तू दिन सा है मैं रात सा आना दोनों, तो अब यहाँ पे तू दिन सा है मैं रात आना दोनों मिल जाएं, अब यहाँ पे आना दोनों उसी के साथ हो गया, जबकि लाइन क्या थी, तू दिन सा है मैं रात सा आना दोनों। ऐसे थोड़ा सा कट होना चाहिए था, थोड़ी सी सांस हो जाती तो मीनिंग निकल के आता कि अच्छा तू दिन सा है मैं रात सा, आना दोनों मिल जाएं शामों की तरह। यह है शब्द की बांट, यह है, इससे वाक्य क्लियर होता है, ठीक है। तो ये कुछ समस्या आ जाती है जब हम उस गीत को सिर्फ सुनते हैं, पढ़ते नहीं हैं। तो गीत पढ़ना भी ज़रूरी है और म्यूज़िक वीडियो में वीडियो पर तो ध्यान दे दिया, वीडियो फिल्म की जो कहानी चल रही है वो तो आपने देख ली, उसके बाद शब्दों की दास्तां क्या कह रही है वो भी समझिए, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि शब्दों की दास्तां, शब्दों की कहानी और म्यूजिक वीडियो की कहानी में बहुत फ़र्क हो जाता है, कोई सेंस ही नहीं बन रहा है। और कई बार धुन में भी, जैसे मैं कहता हूँ ना वो तारे गिन गिन जो गाना हम गाते हैं कि ता डा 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 डा, ये जो गाना है, अब इसकी धुन देखिए कितनी एनर्जेटिक है और गाने के शब्द जो हैं वो बड़े उदास हैं कि तारे गिन गिन के मैं तो तेरी याद में रो रहा हूँ, और हम धुन इसकी बड़ी पार्टी वाली मनाते हैं। तो कई बार ये विरोधाभास भी हो जाता है। तो खैर ये एक टॉपिक था, लेकिन म्यूज़िक वीडियोज़ अगर आप बनाते भी हैं तो कोशिश कीजिए कि इस प्रकार के हों जिसमें इतनी भी हलचल ना हो। जैसे हम फिल्म देखते हैं ना, तो फिल्म में यही तो हो जाता है कि हम जब फिल्म देख रहे हैं तो हम एक्टर के करिश्मा में खो चुके हैं, अब हम कहानी देख ही नहीं रहे, है ना। कई बार के शाहरुख खान साहब की मूवी है तो हमने कहानी को असाइड कर दिया और हम शाहरुख खान साहब की एक्टिंग पर ही हम गुम हो गए, लेकिन हम ये भूल गए कि कहानी में तो वो दम था नहीं, है ना। तो कॉम्बिनेशन से बनता है आर्ट, आर्ट सिंगुलैरिटी से नहीं बनता है। हर एक चीज़ का योगदान होता है, हर एक चीज़ उसको अच्छा भी बना देती है और हर एक चीज़ उसको बुरा भी बना देती है। तो हर एक चीज़ पर ध्यान देना हमारा ज़रूरी है। तो म्यूज़िक वीडियोज़ को लेके मेरा ये छोटा सा एस्पेक्ट था। I hope आपको ठीक लगा हो, नहीं भी लगा हो तो आप कमेंट्स में बताइएगा कि क्या आप इस बात से इत्तेफाक रखते हैं, आपको ये बात सही लगती है या नहीं, और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। शुक्रिया।